राजी के श्रम नियोजन एवं कौशल विकास मंत्री सत्यानद भोगता सोमवार को चत्रा जिले के राजपूर पहुचे इस क्रम में ग्रामिनों ने उनका भव बिस्वागत किया इस दोरान मंत्री ने धमधंबा में कब्रिस्तान चारदिवारी घेराबंधी का शिलाने आस किया कारिक्षिम को संबोधित करतीवे मंत्री ने कहा कि जिले में विकास का कारे प्रारंब हो चुका है चाहे स्थानिय सवया गढ़ा से जोलडीहा पत का निर्मान कारे हो जो 20 करोड की लागत से हो रहा है या फिर कई उच्च विद्याले के जरजर भवन है या उसमें शौचाले का निर्मान कारे इसके लिए परियाप्त राशी दी गई है और कारे किया जा रहा है चत्रा में बाइपास का काम जन्वरी में शुरू कराया जाएगा मंत्री ने कहा कि चाहे शिक्षा का शित्र हो या चिकित्सा का या फिर सिचाई का सभी और सरकार का ध्यान है उन्होंने कहा कि सरकार आपके द्वार कारिक्रम चल रहा है जिससे लोग लाभान वित हो रहे हैं न्यूजविंग के लिए चत्रा से धर्मेंद्र पाठक के रिपोर्ट चत्रा आपके लाभ के लिए सथमाथ का तरुण थे को अप्सार कтесьते है all the reviews and everything. Then I got in touch with the White Hat representatives and I was very happy with the progress and how he was doing. So, then I thought that why not to implement it in our school so that all the students are able to learn, you know, this thing. I started coding because we can make our thoughts real, we can interact with the computer. White Hat Junior is helping me to create a web browser. And I think on this part, White Hat is actually leading, you know on this this coding platform it is definitely a very good platform and one should implement in every school